नमस्कार दोस्तों, Cement Concrete को बेसिकली दो टाइप्स में क्लासिफाई किया जा सकता है। इसमें से एक है फ्रेश Cement Concrete. जब यह Cement Concrete बनाया जाता है तब यह फ्रेश स्टेट में होता है, मतलब ये अभी हार्ड होना स्टार्ट नहीं हुआ होता है। और दूसरा है हार्डन स्टेज, तो इसे हम बोलते हैं हार्डन Cement Concrete. तो जब हम initially coarse aggregate, fine aggregate, cement और वाटर को ऐड करते हैं, मिक्स करते हैं, तो एट फर्स्ट ये हमें फ्रेश स्टेज में मिलता है। जब ये हार्ड होना स्टार्ट नहीं हुआ होता है, हाइड्रेशन प्रोसेस इसमें अभी क्या है कि स्टार्ट हुआ होता है। इस दौरान क्या है कि हम इसे जिस शेप में कास्ट करना चाहे उस शेप में ला सकते हैं। फिर आता है प्लास्टिक स्टेज और फिर आता है हार्डन स्टेज। पर बेसिकली ये दो स्टेज में, मतलब दो टाइप्स में क्लासीफाई किया जा सकता है, एक तो फ्रेश और दूसरा हार्डन स्टेट में, जिसके बाद क्या है कि हमें हार्डन concrete मिल जाता है। तो ये फ्रेश Cement Concrete की एक प्रॉपर्टी के बारे में हमने बात कर ली है, workability. बेसिकली इन दोनों की अलग अलग प्रॉपर्टीज रहती है, फ्रेश और हार्डन सीमेंट की। इसमें से फ्रेश सीमेंट के concrete की एक प्रॉपर्टी की हमने डिटेल में बात कर ली है, workability जिसे बोलते हैं। अगर आप इसके बारे में डिटेल में जानना चाहो तो इसकी लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दी है। और ये Cement Concrete का इंट्रोडक्शन अगर आप देखना चाहो तो इसकी भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो ये क्या है कि हमारा थर्ड लेक्चर है। पर इस लेक्चर में हम फ्रेश Cement Concrete की दूसरी एक प्रॉपर्टी के बारे में बात करने वाले हैं, जिसे Segregation कहते हैं। क्या है Segregation फ्रेश Cement Concrete में? तो इसको अगर डिफाइन किया जाए तो इसे हम बोलते हैं कि separation of coarse aggregate from fresh cement concrete. जब हम Cement Concrete को कास्ट करते हैं तो इस दौरान क्या है कि कोर्स एग्रीगेट उसमें से अलग पड़ जाता है, साइड में नहीं चले जाते हैं, इसे हम Segregation बोलते हैं। And a good cement concrete should have no to less segregation. मतलब एक अच्छे Cement Concrete में हमें या तो ना के बराबर Segregation होना चाहिए। इसके सभी इंग्रेडिएंट्स, सिर्फ कोर्स एग्रीगेट ही नहीं पर coarse aggregate, fine aggregate, cement, water, सभी चीज़ें क्या है कि यूनिफॉर्मली मिक्स हो जानी चाहिए। अगर हम इसमें कोई केमिकल भी डालते हैं तब भी ये यूनिफॉर्मली होमोजीनियसली मिक्स ही होना चाहिए, क्योंकि अगर इसमें Segregation हुआ तो जब आप डिशटरिंग करते हैं, जब ये concrete हार्डन स्टेज में आ जाता है, जब आप डिशटरिंग करते हैं तब आपको पता लगेगा कि इसमें हनी कॉम्बिंग का प्रॉब्लम आपको दिखाई पड़ा है। इतनी अच्छी फिनिशिंग भी नहीं मिली है, इसमें स्ट्रेंथ भी कम पाई जाती है, डेंसिटी भी मतलब अलग अलग मिल जाती है आपको, concrete की स्ट्रेंथ जो है उस पर भी अफेक्ट पड़ता है। एंड इन लॉन्ग टर्म्स क्या है कि आपको मतलब डैम्पनेस का सामना करना पड़ सकता है, नमी दिखाई पड़ सकती है। तो इसे बोलते हैं Segregation. अब हम बात करेंगे कि ये किस वजह से होता है। अगर आपको इसे प्रिवेंट करना हो तो इसकी वजह जानना ज़रूरी है। तो इसमें से एक रीज़न है इम्प्रॉपर मिक्सिंग। जब आपने Cement Concrete कास्ट किया है तब क्या है कि अगर आपने ठीक से इसे मिक्स नहीं किया मिलर में या फिर मैन्युअली, जैसे भी आप इसे मिक्स करते हैं, पर ठीक से अगर इसका मिक्सिंग नहीं हुआ तो Segregation होने के चांसेस ज़्यादा है। फिर reason number two, excessive water content. तो इसके पहले मैंने workability जब आपको समझाया तब भी बताया था कि एक्स्ट्रा वाटर ऐड करने से क्या प्रॉब्लम्स होते हैं। अगर हम ज़्यादा वाटर ऐड कर देते हैं तो इसमें क्या है कि Workability बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है और इसीलिए क्या है कि कोर्स एग्रीगेट अलग पड़ जाते हैं। और फिर आता है थर्ड रीज़न, जो कि मोस्ट कॉमन रीज़न है क्यों Segregation होता है Cement Concrete में, ये है इम्प्रॉपर प्लेसमेंट। कास्टिंग करते वक्त अगर आप Cement Concrete ठीक से नहीं डालते, यानी कि अगर आप इसे ज़्यादा हाइट से गिराते हैं, फ्री फॉल करते हैं, तब भी ये प्रॉब्लम हो जाता है। तो मैक्सिमम हाइट जहाँ से आप Cement Concrete को फ्रीली फॉल कर सकते हैं वो है 1.5 मीटर। इससे ज़्यादा अगर हाइट से आप Cement Concrete को ऊपर ऊपर से नीचे डालते हो, उसे फ्री फॉल बोलते हैं, तो क्या है कि Segregation के चांसेस बढ़ जाते हैं। इसे प्रिवेंट करने के लिए अगर आप चाहो तो आप शूट का इस्तेमाल कर सकते हो, पाइपिंग का इस्तेमाल कर सकते हो, कुछ भी मतलब आप इसका सॉल्यूशन लाने के लिए कर सकते हो। तो ये थे टॉप थ्री रीजंस क्यों Segregation होता है। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको मेरा ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा, और अगर ऐसा है तो इसे लाइक कर दीजिए और मेरी चैनल Civil Engineering Forum को सब्सक्राइब जरूर करें। This is all for today, thank you for watching.